काका कालेलकर के नाम से विख्यात दत्तात्रेय बालकृष्ण कालेलकर भारत के प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री, पत्रकार और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। उनका जन्म 1 दिसंबर अठारह को महाराष्ट्र के सतारा नगर में हुआ था। उनका परिवार मूल रूप से कर्नाटक के करवार जिले का रहने वाला था और उनकी मातृभाषा कोंकणी थी। लेकिन सालों से गुजरात में बस जाने के कारण गुजराती भाषा पर उनका बहुत अच्छा अधिकार था और वे गुजराती के प्रख्यात लेखक समझे जाते थे। काका कालेलकर देश की मुक्ति के लिए सशस्त्र संघर्ष के पक्षपाती थे। 1915 ईस्वी में गांधी जी से मिलने के बाद ही इन्होंने अपना संपूर्ण जीवन गांधी जी के कार्यों को समर्पित कर दिया। काका कालेलकर साबरमती आश्रम के सदस्य थे और अहमदाबाद में गुजरात विद्यापीठ की स्थापना में उन्होंने महत्वपूर्ण योगदान दिया। गांधी जी के निकटतम सहयोगी होने के कारण ही वे काका के नाम से जाने गए। 1922 में ये गुजराती पत्र नवजीवन के संपादक भी रहे थे। वे सर्वोदय पत्रिका के संपादक भी रहे। 1930 में पूना में यरवदा जेल में गांधी जी के साथ उन्होंने महत्वपूर्ण समय बिताया। जिन नेताओं ने राष्ट्रभाषा प्रचार के कार्य में विशेष दिलचस्पी ली और अपना समय अधिकतर इसी काम को दिया, उनमें प्रमुख रूप से काका साहब कालेलकर का नाम आता है। उन्होंने राष्ट्रभाषा के प्रचार को राष्ट्रीय कार्यक्रम के अंतर्गत माना। दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के अधिवेशन में भाषण देते हुए उन्होंने कहा था, हमारा राष्ट्रभाषा प्रचार एक राष्ट्रीय कार्यक्रम है। सांसारिक मोहमाया से मुक्त होने की भावना भी उनके अंदर थी। अतरु विद्यालय के बंद होने पर वे मोक्ष की खोज में हिमालय की ओर चल पड़े। उन्होंने तीन वर्ष तक देश के विभिन्न भागों की 2500 मील की पैदल यात्रा की। वे साबरमती आश्रम के विद्यालय के प्राचार्य बने और बाद में उनके अनुभवों के आधार पर बेसिक शिक्षा की योजना बनी। फिर वे 1928 से 1935 तक गुजरात विद्यापीठ के कुलपति रहे। गांधी जी के नेतृत्व में जितने भी आंदोलन हुए, काका कालेलकर ने सब में भाग लिया और कुल मिलाकर पाँच वर्ष कैद में बिताए। उन्होंने पहले स्वयं हिंदी सीखी और फिर कई वर्ष तक दक्षिण भारत में सम्मेलन की ओर से प्रचार कार्य किया। अपनी सूझबूझ, विलक्षणता और व्यापक अध्ययन के कारण उनकी गणना प्रमुख अध्यापकों और व्यवस्थापकों में होने लगी। हिंदी प्रचार के कार्य में जहाँ कहीं कोई दोष दिखाई देता अथवा किन्हीं कारणों से उसकी प्रगति रुक जाती, गांधी जी काका कालेलकर को जांच के लिए वहीं भेजते। इस प्रकार के नाजुक काम काका कालेलकर ने सदा सफलता से किए। इसलिए राष्ट्रभाषा प्रचार समिति की स्थापना के बाद गुजरात में हिंदी प्रचार की व्यवस्था के लिए गांधी जी ने काका कालेलकर को चुना।
काका साहब की मातृभाषा मराठी थी। नया काम सौंपे जाने पर उन्होंने गुजराती का अध्ययन प्रारंभ किया। कुछ वर्ष तक गुजरात में रह चुकने के बाद वे गुजराती में धारा प्रवाह बोलने लगे। साहित्य अकादमी में काका साहब गुजराती भाषा के प्रतिनिधि रहे। गुजरात में हिंदी प्रचार को जो सफलता मिली, उसका मुख्य श्रेय काका साहब को है। आचार्य काका साहब कालेलकर जी का नाम हिंदी भाषा के विकास और प्रचार के साथ जुड़ा हुआ है। उन्होंने हिंदी के प्रचार को राष्ट्रीय कार्यक्रम का दर्जा दिया। काका कालेलकर उच्च कोटि के विचारक और विद्वान थे। उनका योगदान हिंदी भाषा के प्रचारक तक ही सीमित नहीं था। उनकी अपनी मौलिक रचनाओं से हिंदी साहित्य समृद्ध हुआ है। सरल और ओजस्वी भाषा में विचारपूर्ण निबंध और विभिन्न विषयों की तर्कपूर्ण व्याख्या उनकी लेखन शैली के विशेष गुण हैं। मूल रूप से विचारक और साहित्यकार होने के कारण उनकी अभिव्यक्ति की अपनी शैली थी, जिसे वह हिंदी, गुजराती, मराठी और बंगला में सामान्य रूप से प्रयोग करते थे। उनकी हिंदी शैली में एक विशेष प्रकार की चमक और व्यग्रता है, जो पाठक को आकर्षित करती है। उनकी दृष्टि बड़ी सूक्ष्म थी, इसलिए उनकी लेखनी से प्रायः ऐसे चित्र बन पड़ते हैं जो मौलिक होने के साथ साथ नित्य नए दृष्टिकोण प्रदान करते रहे। उनकी भाषा और शैली बड़ी सजीव और प्रभावशाली थी। कुछ लोग उनके गद्य को पद्य में ठीक ही कहते हैं। उसमें सरलता होने के कारण स्वाभाविक प्रवाह है और विचारों का बाहुल्य होने के कारण भावों के लिए उलान की क्षमता है। उनकी शैली प्रबुद्ध विचार की सहज उपदेशात्मक शैली है, जिसमें विद्वत्ता, व्यंग्य, हास्य, नीति सभी तत्व विद्यमान है। काका साहब मंजे हुए लेखक थे। किसी भी सुंदर दृश्य का वर्णन अथवा पेचीदा समस्या का सुगम विश्लेषण उनके लिए आनंद का विषय रहे। उन्होंने देश विदेशों का भ्रमण कर वहाँ के भूगोल का ही ज्ञान नहीं कराया, अपितु तो उन प्रदेशों और देशों की समस्याओं, उनके समाज और उनके रहन सहन, उनकी विशेषताओं इत्यादि का स्थान स्थान पर अपनी पुस्तकों में बड़ा सजीव वर्णन किया है। वे जीवन दर्शन के जैसे उत्सुक विद्यार्थी थे, देश दर्शन के भी वैसे ही शौकीन रहे। काका कालेलकर की लगभग तीस पुस्तकें प्रकाशित हुई, जिनमें अधिकांश का अनेक भारतीय भाषाओं में अनुवाद हुआ। उनकी कुछ प्रमुख रचनाएं ये हैं: स्मरण यात्रा, धर्मोदय, हिमालयनो प्रवास, लोकमाता, जीवननो आनंद, अवर नावर। काका कालेलकर सच्चे बुद्धिजीवी व्यक्ति थे। लिखना सदा से उनका व्यसन रहा। सार्वजनिक कार्य की अनिश्चितता और व्यस्तताओं के बावजूद यदि उन्होंने बीस से ऊपर ग्रंथों की रचना कर डाली, इस पर किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। इनमें से कम से कम पाँच छः उन्होंने मूल रूप से हिंदी में लिखे। यहाँ इस बात का उल्लेख भी अनुपयुक्त न होगा कि दो चार को छोड़ बाकी ग्रंथों का अनुवाद स्वयं काका साहब ने किया। अतः मौलिक हो या अनुदित, वह काका साहब की ही भाषा का शैली का परिचायक है। हिंदी में यात्रा साहित्य का अभी तक अभाव रहा है। इस कमी को काका साहब ने बहुत हद तक पूरा किया। उनकी अधिकांश पुस्तकें और लेख यात्रा के वर्णन अथवा लोक जीवन के अनुभव के आधार पर लिखे गए।
मराठी भाषी होने पर भी काका साहब ने मराठी से अधिक गुजराती और राष्ट्रभाषा हिंदी की सेवा की है। शिक्षा, साहित्य, संस्कृत आदि के क्षेत्रों में उनका योगदान अनुपम है। वे सही मायने में विश्वकोश थे। राजनीति, समाजशास्त्र, विज्ञान, इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, अध्यात्म आदि कोई भी ऐसा विषय नहीं जिस पर उन्होंने प्रामाणिक लेखन न किया हो। बीसवीं शताब्दी के दो महापुरुषों महात्मा गांधी और गुरुदेव टैगोर के निकट संपर्क में आए और उनसे प्रेरणा प्राप्त करने का अवसर काका साहब को प्राप्त हुआ था। उनके सम्मान में भारतीय डाक टिकट जारी किया गया। काका कालेलकर उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ चौंसठ तक संसद के सदस्य भी रहे। उन्नीस सौ चौंसठ में उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। वे पिछड़ा वर्ग आयोग, बेसिक एजुकेशन बोर्ड, हिंदुस्तानी प्रचार सभा, गांधी विचार परिषद के अध्यक्ष तथा गांधी स्मारक संग्रहालय के निदेशक रहे। काका कालेलकर ने विश्व के अनेक देशों की यात्रा की और गांधीवादी विचारों का प्रचार किया। वे ग्रामीण और कुटीर उद्योगों के समर्थक थे। सामाजिक स्तर पर वे भेदभाव के विरोधी थे। संपूर्ण गांधी साहित्य के लिए नियुक्त परामर्शदायी समिति के काका साहेब एक सदस्य रहे। उन्नीस सौ उनचास में काका साहेब ने गुजराती साहित्य परिषद के अधिवेशन की अध्यक्षता की। उन्नीस सौ उन्यासी में छिहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर अहमदाबाद में उन्हें गुजराती में कालेलकर अध्ययन ग्रंथ समर्पित कर सम्मानित किया गया। कृतज्ञ राष्ट्र द्वारा उन्नीस सौ पैंसठ में इक्यासीवीं वर्षगांठ पर संस्कृत के परिव्राजक तथा पंचानवेवें जन्मदिन पर समन्वय के साधक अभिनंदन ग्रंथ अर्पित किए गए। सन उन्नीस सौ पैंसठ में ही भारतीय साहित्य अकादमी ने राष्ट्रपति के हाथों काका साहब को उनके जीवन व्यवस्था शीर्षक गुजराती लेख संकलन पर रुपये पाँच हज़ार का पुरस्कार देकर सम्मानित किया था। सरदार पटेल विश्वविद्यालय आणंद, गुजरात विश्वविद्यालय और काशी विद्यापीठ ने उन्हें मानद डिलिट से और साहित्य अकादमी नई दिल्ली ने फेलो से अलंकृत किया। काका कालेलकर जी का निधन 21 अगस्त 1981 में छियानवे साल की उम्र में हुआ। आज हम यहाँ पर काका कालेलकर द्वारा लिखी पुस्तक जीवन व्यवस्था संग्रह में से Bhaarthvarsh ke Dharm का अध्ययन करेंगे। वे लिखते हैं, कौन जाने किस तरह किंतु दुनिया के सभी धर्म हमारे देश में आ पहुँचे हैं और वे किसी को सुख से रहने नहीं देते। अब इन धर्मों का हम करेंगे क्या? यह प्रश्न अनेक लोगों के मन में समय समय पर उठता रहता है। कुछ लोग कहते हैं कि जिस प्रकार अरबस्तान में सिर्फ इस्लाम के अनुयायी रह सकते हैं, अमेरिका में अंग्रेजी भाषा ही चल सकती है, उसी प्रकार यदि भारत में धर्म के बारे में हो सका होता तो कितना अच्छा होता। भारत में एकमात्र हिंदू धर्म ही होता और दूसरे सब धर्मों को यहाँ रहने की मनाही कर दी गई होती तो कितना अच्छा होता। दूसरे कुछ लोग पूछते हैं कि धर्म की बला ही क्यों रहनी चाहिए? सभी धर्म समान रूप से फेंक देने जैसे हैं, इनमें से एक को रखने और बाकी सबको निकाल देने का क्या अर्थ है? यह भी पूछा जा सकता है कि भिन्न धर्मी लोगों के बाहर से आने पर आप शायद रोक लगा सकें, किंतु सनातन काल से इसी देश में रहने वाले लोगों में से कुछ यदि अपनी धार्मिक मान्यता को बदल डालें या बाहर के किसी धर्म को स्वीकार करें तो आप उन्हें कैसे रोक सकेंगे? मनुष्य पर जबरन सत्ता भोगने का अधिकार किसी धर्म को ही हो ही कैसे सकता है?
इस प्रकार हमारे देश में धर्म विषयक चर्चा चलती रहती है। कुछ ऊँघते रहने वाले धर्मों के कान तक अभी यह चर्चा पहुंची ही नहीं है। कुछ भाग्यवादी धर्म जो होना होगा वह होगा, हमारे हाथ में क्या है, हम तो पड़े रहेंगे और जो होगा उसे सहन करेंगे, ऐसा कहकर जमुहाई लेते रहते हैं। कुछ धर्म हक्के बक्के होकर अपनी योग्यता और अपना अधिकार सिद्ध करने के लिए प्रमाण और दलीलें एकत्र करते हैं और कुछ धर्मों को लगता है कि राज्य सत्ता के बिना धर्म टिके ही नहीं सकता, इसलिए राज्य सत्ता की शरण हमें लेनी ही पड़ेगी। एक जमाना ऐसा था जब धर्म सर्वोच्च सत्ता भोगते थे। राजा को गद्दी से उतार देने की सत्ता भी धर्माचार्यों के हाथ में रहती थी। राजाभिषेक के समय धर्मगुरु ही राजा को राजत्व प्रदान करता था। इंग्लैंड के एक राजा को अपना मुकुट पोप के चरणों में रखकर उसे साष्टांग प्रणाम करना पड़ा था और रोम का पोप अपने शिष्य राजाओं के बीच सारी दुनिया का बंटवारा कर सकता था। परंतु आगे चलकर धर्म संस्था की प्रतिष्ठा नहीं रही। राजा सर्वोपरि बन गया और धर्म अंत में राजा का आश्रित हो गया। व्यक्तियों के जीवन में भी धर्म की सर्वोपरिता घट गई और संपत्ति तथा सत्ता की प्रतिष्ठा बढ़ी। धर्म का यह अधपतन किस लिए हुआ? कारण स्पष्ट है। धर्मों ने राज्य व्यवस्था का अनुसरण और अनुकरण किया, राज्य संस्था को आदर्श मानकर धर्म संस्था का तंत्र रचा और सत्ता तथा अधिकार की परंपरा खड़ी की। यूरोप में पोप की जो सत्ता थी, इस्लामी दुनिया में खलीफा की जो सत्ता थी, वैसी सत्ता हमारे देश में धर्माचार्यों, शंकराचार्यों तथा राजपुरोहितों की कभी नहीं रही। फिर भी यह नहीं कहा जा सकता कि हमारे यहाँ धर्म संस्था ने राज्य संस्था का अनुकरण नहीं किया। जातियों का संगठन, गुरु शिष्य संबंध विषयक नियम, मंदिरों की व्यवस्था, इन सबके पीछे राज्य तंत्र के जैसी ही योजना है। नतीजा यह हुआ कि धर्म की जड़ में ही सड़न पैदा हो गई। लेकिन जिस समय राज्य सत्ता का अनुकरण शुरू हुआ, उस समय तो लोगों को यही लगता था कि अब धर्म की विजय हुई, अब धर्म की सच्ची स्थापना हुई। परंतु धर्माचार्यों की सत्ता बढ़ी, उसी समय से सच्चा धर्म क्षीण होने लगा और सच्ची धार्मिक प्रेरणा आचार्यों के हाथ से निकलकर संतों के हाथ में चली गई। भारत के संत अधिकतर तंत्र विमुख ही रहे और जहां उन्होंने तंत्र खड़ा किया वहां राज्य तंत्र के नमूने पर नहीं, परंतु लोक जीवन के अनुकूल ही तंत्र रचा। यूरोप में क्या और हमारे देश में क्या, तंत्र विमुख संतों की वजह से जितना धर्म टिक सका उतना ही टिका है। एक पुरानी कहावत है, एक कंबल पर बारह फकीर सो सकते हैं, लेकिन एक बड़े साम्राज्य में दो बादशाहों का निर्वाह नहीं हो सकता। जहाँ राज्य तंत्र का अनुकरण किया जाएगा वहाँ एक स्थान पर एक ही धर्म निभ सकता है। भारत में सारी दुनिया के धर्म इकट्ठे हो गए हैं, क्योंकि भारत वास्तव में बारह फकीरों का कंबल है। आज ऐसा न हो तो भी वह फकीरों का कंबल बनने के लिए ही पैदा किया गया है। जो मनुष्य बाहर से भारत को देखने आता है उसका पहला ही उद्गार यह होता है, भारत एक विशाल धर्म परिवार है। यह बात सच है, परंतु यह परिवार मिलजुल कर रहने वाला नहीं है।
अधिकतर हिंदू परिवारों में जिस प्रकार भाई भाई एक दूसरे से अलग भी नहीं रहते और मिलजुल कर भी नहीं रह पाते, हमेशा परस्पर झगड़ते रहते हैं, उसी प्रकार भारत के धर्मों का है। शायद ऐसा हो कि हिंदू परिवार को जब हम सुधार सकेंगे और आपस में प्रेम तथा आदर की भावना रखकर मेल जोल से रहना सीखेंगे, तभी धर्मों का प्रश्न भी हल होगा। और आज जहाँ धर्म के क्षेत्र में केवल कोलाहल ही सुनाई पड़ता है, वहाँ समन्वय का विश्व समृद्ध संगीत गगन मंडल को भर देगा। बात यह है कि राजा और उनकी सरकारें मनुष्य के बाहरी जीवन पर ही अधिकार भोग सकते हैं और इसीलिए वे दुनियावी तंत्र खड़ा करके उसके द्वारा अपने ध्येय को सिद्ध कर सकते हैं, जबकि धर्म का प्रभाव मूलतः आंतरिक होता है। धर्म जानता है कि भीतर का प्रभाव अपने आप बाहर आए, यही शुभ और वांछनीय है। राज्य सत्ता के वातावरण में धर्मों ने जीवन की अपेक्षा मान्यता पर अधिक भार दिया। मनुष्य का धार्मिक जीवन कैसा भी हो, यदि वह धार्मिक मान्यता से सहमत हो तो इतना काफ़ी है। ऐसा वातावरण खड़ा करके हमने धार्मिकता का गला घोंट दिया है। धर्म का रहस्य उसके पालन में, उसके आचार में और धर्मपरायण चित्तवृत्ति में है। इसके विपरीत धार्मिक मान्यता धर्माभिमान और परमत असहिष्णुता को जन्म देती है। धार्मिक जीवन से धर्मपरायणता उत्पन्न होती है और धर्मपरायणता से ही सर्वधर्म संभाव का विकास होता है। धार्मिक मान्यताओं में सर्वसमानता बनाए रखने के लिए यूरोप में जी तोड़ प्रयत्न किए गए और भारी झगड़े खड़े किए गए। हमारे देश में मान्यताओं के विषय में तो छूट थी, परंतु आचार धर्म के विषय में सारे समाज को यांत्रिक शिकंजे में पड़कर रखा जाता था, जिसके फलस्वरूप यहाँ बौद्धिक स्वतंत्रता का विकास हुआ, किंतु बुद्धि के अनुसार कर्म करने की छूट न होने से, विचारों के अनुसार आचरण का विकास न होने से बुद्धि का तेग क्षीण हो गया और धर्माधर्म तथा द्वैताद्वैत की चर्चा केवल डिबेटिंग क्लब जैसी चीज़ हो गई। धर्म हमेशा पारमार्थिक वस्तु होना चाहिए। जैसी मान्यता हो वैसा जीवन बन जाए, तभी मनुष्य की बुद्धि शुद्ध और शुभ रहती है और उसका आचार मानवतापूर्ण, अविकृत और संस्कार संपन्न बनता है। यही बड़े से बड़ा धर्म सूत्र और जीवन सूत्र है कि जैसा विश्वास हो वैसा ही आचरण रखो। परंतु धार्मिक आदर्श सर्वोच्च कोटि तक पहुंचा हुआ होने के कारण उसके आचरण में ढीले और दृढ़ लोगों के वर्ग तो पड़ेंगे ही। श्रावक और साधु, संन्यासी और गृहस्थ, श्रमण और श्रमणेतर के भेद उत्पन्न होने के बाद मान्यताओं से पूरी तरह चिपटे रहो और आचरण की शिथिलता की उपेक्षा करो का वातावरण पैदा हुए बिना नहीं रह सकता। और इसमें इतने में दोष नहीं पैदा होते। परंतु इंग्लैंड में प्रोटेस्टेंट व्यापारियों ने एक दूसरा ही सूत्र खोज निकाला। धर्म जीवन का केवल एक अंग है, धर्म के स्थान पर ही धर्म शोभा देता है। व्यवहार में हर जगह हम धर्म को ले आएंगे तो व्यवहार भी बिगड़ेगा और धर्म भी बिगड़ेगा। ऐसा कहकर इन लोगों ने धर्म को जीवन की सामान्य चीज़ बना डाला है।
अब लोग इतने गंभीर भी नहीं रह गए हैं और धर्म की कल्पना भी इतनी छिछली नहीं रही है। धर्म का अर्थ है जीवन का परिष्करण, जीवन का परिवर्तन। इतनी बात लोगों ने समझ ली है। अब यदि धार्मिकता की रक्षा करनी हो तो धर्मों के बीच झगड़ों को भूल जाना चाहिए और सारे धर्मों में जो लोग सच्चे धर्मनिष्ठ हैं उन्हें निरे सैद्धांतिक मतभेदों को भूलकर तथा धर्मों में रही हार्दिक एकता को पहचान कर आपस में संगठित होना चाहिए। हर धर्म में धर्मपरायण लोग भी होते हैं और धर्माभिमानी लोग भी होते हैं। धर्मपरायण लोग धार्मिक जीवन में गहरे उतरते हैं, अपने आप को सुधारने का सतत प्रयत्न करते हैं और इस प्रकार अपनी धार्मिकता की सुगंध चारों तरफ फैलाते हैं। लेकिन आज के ज़माने में समाज का नेतृत्व करते हैं धर्माभिमानी लोग ही। उन्हें धार्मिक आचरण की बिल्कुल परवाह नहीं होती। उन्हें तो धर्म के नाम पर एक दुनियावी संगठन ही खड़ा करना होता है। ऐसे लोग ही अपने धर्म के अनुयायियों को उत्तेजित करके धार्मिक झगड़े शुरू करते हैं अथवा उन्हें चलाते हैं। और जब धर्म धर्म के बीच ऐसे झगड़े चलते हैं उस समय धर्म शुद्धि का काम शिथिल पड़ जाता है। धर्म सुधारक यदि आत्मशुद्धि के लिए अपने समाज के दोषों को प्रकट करते हैं तो शत्रुओं के सामने हमारी पोल खुल जाएगी। इस भय से ऐसे सुधारकों की आवाज़ को दबा दिया जाता है। जनता को यह बात समझानी चाहिए कि भिन्न भिन्न धर्मों के लोग एक दूसरे के शत्रु नहीं हैं। सच्चे शत्रु तो अधर्मी अर्थात धर्म विरोधी ही हैं। एक बात हमें स्पष्ट रूप से समझ लेनी चाहिए कि आज के सामाजिक जीवन के लिए प्रत्येक मनुष्य को सब धर्मों का ज्ञान समभावपूर्वक प्राप्त किया हुआ थोड़ा बहुत ज्ञान अवश्य होना चाहिए। प्रत्येक मानव को इस बात का ज्ञान होना चाहिए कि हर एक धर्म की मान्यताएं क्या हैं, उसका समाजशास्त्र क्या है तथा उसे कितनी जीवन सिद्धि मिली है और किस ढंग से मिली है। मैं अपना सब कुछ संभाल कर बैठा रहूँगा, दूसरों से मेरा क्या संबंध, ऐसा कहने से अब काम नहीं चलेगा। मैं सबकी बात को समझूंगा, सबको अपनी बात समझाऊंगा, सबकी बात सहन करूंगा, सबको सहन करूंगा और सबके साथ ओतप्रोत हो जाऊंगा। यही अब धर्म का युग धर्म है। अब आगे सब मनुष्यों को एक दूसरे का रंग लगेगा और फिर भी प्रत्येक मनुष्य अपनी स्वतंत्रता की रक्षा करेगा। अब हमें एक अत्यंत महत्व की बात प्रचलित करनी होगी। आज तक हम यह मानते और कहते आए हैं कि प्रत्येक मनुष्य के लिए उसका अपना धर्म अच्छा है, सभी धर्म अच्छे हैं, इसलिए न तो कोई अपने धर्म का त्याग करे और न दूसरों के धर्म की निंदा करे। यहाँ तक तो सब ठीक ही है, लेकिन इतने से ही अब हमारा काम नहीं चलेगा। स्वधर्म का सूत्र अब एकांगी लगता है। सब धर्मों के साथ परिचय बढ़ाकर उन्हें पहचान कर उस व्यवस्था में दिखाई पड़ने वाले अपने स्वधर्म का मैं पालन करूँगा। यही आज का पूर्ण धर्म है। सब धर्मों का अध्ययन करने के बाद ही स्वधर्म का रहस्य पूर्णतः हमारी समझ में आएगा और ऐसा करके ही हम सबके साथ शांति और मेलजोल से रह सकेंगे।
श्री शंकराचार्य ने इस तत्व को समझ लिया था। उन्होंने देखा कि भारत में असंख्य देवी देवताओं की पूजा होती है। भारत के लोगों की शायद गिनती हो सकती है, लेकिन भारत के देवी देवताओं की नहीं हो सकती। इसलिए उन्होंने पांच देवों को मुख्य मानकर बाकी सबको इन पांच देवों के ही अवतार बना दिया। महादेव, विष्णु, गणपति, देवी और सूर्य। इन पांच देवों को उन्होंने हिंदू धर्म के मुख्य देवों के रूप में प्रस्तुत किया और कहा कि इनमें से जो देव तुम्हारा इष्ट हो उसी की पूजा करो, परंतु उसके आसपास बाकी चार देवों को अनिवार्य रूप से रखना चाहिए, क्योंकि इनके साथ ही इष्ट देव की पूजा हो सकती है। पूजा जब भी की जाए तब पंचायतन की ही करनी चाहिए। ऐसा करके श्री शंकराचार्य ने सब देवी देवताओं के संबंध में भक्तों के बीच चलने वाले झगड़ों को ख़त्म कर दिया। सभी धर्म अच्छे हैं, सब धर्मों के प्रति हमारा सच्चा सद्भाव होना चाहिए। सब धर्मों की उपासना हमें समझ लेनी चाहिए, उसमें किसी हद तक हम भाग ले सकते हैं, परंतु दृढ़ तो हमें अपने धर्म पर ही रहना चाहिए। जब सभी धर्म सच्चे हैं तो धर्म परिवर्तन के लिए गुंजाइश ही नहीं रह जाती। सभी धर्म सच्चे हैं और सभी धर्म किसी हद तक एकांगी और अपूर्ण हैं। यह बात स्यादवाद और सप्तभंगी न्याय को समझने वाले जैनों की समझ में तुरंत आ जानी चाहिए। सब धर्मों का ज्ञान होने पर ही स्वधर्म का रहस्य समझ में आता है। वास्तव में जितने धर्म हैं उतनी ही जीवन पद्धतियां हैं। इन सब पद्धतियों द्वारा मनुष्य को जीवन का दर्शन होना चाहिए, इसलिए इन सब धर्मों की आवश्यकता है। कहा जाता है कि रामकृष्ण परमहंस ने अलग अलग समय पर इन सब धर्मों की साधना करके देख लिया और उसके बाद वे इसी निर्णय पर पहुँचे कि ये सब मार्ग एक ही प्राप्तव्य लक्ष्य की ओर ले जाते हैं। ऐसे साक्षात्कार प्रत्यक्ष अनुभव के लिए बौद्धिक अहिंसा यानी स्यादवाद और तप की आवश्यकता है। प्रत्येक धर्म का आधार है आत्मा पर विश्वास। जिन लोगों को आत्मा में विश्वास नहीं है उन्हें गीता में आसुरी संपत्ति वाले कहा है। इसलिए सच पूछा जाए तो मनुष्य जाति के दो ही विभाग किए जा सकते हैं, दैवी संपत्ति वाले और आसुरी संपत्ति वाले, और इन दोनों के बीच कोई समझौता हो ही नहीं सकता। प्रत्येक मनुष्य के हृदय में कम या अधिक मात्रा में देवी और आसुरी वृत्तियां होती हैं, इसलिए इन दोनों के बीच सनातन संघर्ष चलता ही रहता है। इस युद्ध में यदि हमारी जीत हुई तो समाज में धर्मों के बीच चलने वाला झगड़ा अपने आप ही शांत हो जाएगा। प्रत्येक हृदय में जब देवी और आसुरी संपत्ति के बीच झगड़ा चलता है तब अनेक बार परवश बनी हुई देवी वृत्ति बाहर से मदद की आशा रखती है। इसी में से ईश्वर शरण की वृत्ति उत्पन्न हुई है। सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज, ऐसा जब भगवान श्री कृष्ण ने कहा तब उनकी नज़र के सामने आर्य धर्म, इस्लाम, बौद्ध अथवा जैन धर्म, सिख या ईसाई धर्म जैसे धर्म नहीं थे। ज्ञान, भक्ति, कर्म और उपासना जैसे मार्ग भेदों का भी उन्होंने कोई संकेत नहीं किया था। किंतु देश धर्म और कुल धर्म, जाति धर्म और वयोधर्म, गुण धर्म और शरीर धर्म, कला धर्म और आपद धर्म, ऐसे उस समय के चर्चित, संकुचित और एकांगी धर्मों का विचार करके ही भगवान ने अर्जुन से कहा था कि इन सब धर्मों को तू छोड़ दो, पूरी तरह छोड़ दे और एकमात्र आत्मतत्व की ही शरण में जा। उसके बाद ही स्वधर्म और स्वधर्म का रहस्य खुलेगा और उसका मार्ग मिलेगा।